हे नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है विकी और आप देख रहे हैं टेक्निकल विकी जोन यूट्यूब चेनल और फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत एक और नए वीडियो में तो गाईज आपको पता ही होगा कि यहां पर 29 अगस्त 2019 को यहां पर हो सकता है शाओमी के रेडमी नोट एट और शाओमी के रेडमी नोट एट परो के साथ साथ दोस्तों यहां नए ने फीचर यहां पर लिक होकर आ रहे हैं तो एक और वीडियो में यहां पर आपके लिए लेकर आ गया हूँ और वीडियो का जो like aim है वो रखते हैं 50 और हमेशा की तरह आप इसे जरूर से पुरा कर दोगे तो दोस्तों बात करते हैं यहाँ पर नए फीचर की जिसका मैं जिकर कर रहा हूँ मैं आपको देखने को मिलेगा तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ तो दोस्तों यहाँ पर M.I.U.E. 11 में जो नई चीज़ लेकर आई है वो है Ape Wallet और उसके जो Advanced Security Tool है वो यहाँ पर निकल कर आया है यहाँ पर बात की जाए Ape Wallet की तो पहले Ape Wallet की बात की जाए तो यहाँ पर Ape Wallet है वो अब आप Dark Mode में यूज़ कर पाएंगे जो पहले बेटा टेस्टर्स थे उनको यह अपडेट मिल चुका है लेकिन M.I.U.E. 11 में हमें Dark Mode देखने को मिलेगा एप Wallet में इसके लाओ दोस्तों यहाँ पर आपको जो Advanced Security Tool है वो भी देखने को मिलेगा जिसमें आपको WhatsApp और Facebook के जो चेक होते हैं वो आप के लिए कर पाएंगे इसके लाओ दोस्तों यहाँ पर आप जो अपने device की health भी चेक कर पाएंगे जो issues होंगे वो fix कर पाएंगे और इसके लाओ जो virus है उसे scan कर पाएंगे तो यह जो tool है यह आपको app wallet में ही add करके दे दिया जाएगा Xiaomi की तरफ से तो यह एक नई चीज आपको app wallet में देखने को मिल जाएगी साथ ही दोस्तों एक और यहाँ पर screenshot आया है तो वहाँ पर आपको देखने को मिल रहा होगा app wallet और uninstall करने का option आ रहा है तो दोस्तों यह जो है यह screenshot प्ले स्टोर से लिया गया है और प्ले स्टोर में जो app wallet है उसका जो beta tester है यहाँ पर जो beta के लिए apply कर चुके हैं और कुछ bugs थे major bug जिने आपर fix कर दिया गया था लेकिन दोस्तों beta tester को यह 14 अगस 2019 को मिला तब बाकी लोगों को अभी मिलना बाकी है जिनको नहीं मिला है उनको M.I.O.11 के update में या फिर play store के update में जरूर से देखने को मिल जाएगा तो दोस्तों यही थी आज की वीडियो उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आया होगी तो वीडियो को like कर दीजिएगा share कर दीजिएगा और बताइएगा comment करके की वीडियो आपको कैसी लगी thank you guys आज का ये वीडियो देखने के लिए